गरेलू उप्चार और्सु की जीवन चैनल पर आपका हाड़ दिख स्वागत है आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे जड़ते बालों को रोकने वाले एक बहुत असरदार गरेलू नुस्खे के बारे में जिसका कोई भी साइड एफेक्ट आपको नहीं होगा पहला नुस्खा अगर आपके बाल बहुत तेजी से जड़ रही हैं तो निश्चित ही आपके बालों की जड़े बहुत जादा कमजोर हो चुकी हैं इसके लिए आप बाजार से अच्छी वाली साबो धरी मूंग ले आएं और उसमें से 50 ग्राम सुबह के समय एक ऐलमूनियम क बर्तन में पानी में भिगोंकर साम तक के लिए धकर रख दे साम होने पर आप इस बर्तन का पानी निकाल दे और अगली सुभह तक ऐसे ही इस मूंग को ढखकर रख दें फिर सुभह अगले दिन आप जब देखेंगे तो मूंग अंकुरित हो चुकी होगी और अब आप इस अंकुरित मूंग को सुभह हर रोज अच्छे से चबा-चबा कर एक महीने तक लगातार खाएं एक हपता जब आपको ये मूंग खाते हुए हो जाए तब आप 50 ग्राम से बढ़ा कर इसकी मातरा 100 ग्राम कर दें तो दोस्तो ऐसा करने से आपको बेहद जोकाने वाले फायदे होंगे आपके बालों का जढ़ना, गिरना, तोटना सबबन्ध हो जाएगा और एक महीना होते होते आपके बाल फिर से उगने लगेंगे और पहले जैसे हो जाएगे दूसरा नुस्खा अगर आपके बाल काफी मातरा में गिर चुके हैं और सर गंचा दिखाई देने लगा है तो आप किसी भी तरीके से प्याज का रस निकाल लें और इस प्याज के रस को हलके हाथ से या ब्रिस की सहता से या फिर रुई की सहता से उस जगह पर लगाएं जहा और एक महीना यदि आप इसको लगातार लगा लें तो वहाँ पर नए बाल उगने लगेंगे और पहले ही जैसे हो जाएंगे प्याज का ये रस बहुत ज़्यादा फायदा मन्द है और ध्यान देने वाली बात ये है कि दोस्तो इस नुस्खे के साथ साथ आप अंकूरित मुंग का सेवन भी लगातार करते रहें तो आपको तेजी से फायदा होगा तीसरा नुस्खा है आवला आवले का परियोग आप कई तरह ही से कर सकते हैं जैसे आप इसे कच्चा भी खा सकते हैं या फिर आप आवले का जोस निकाल कर 10-10 ग्राम सुभे साम पी सकते हैं और ये नुस्खा भी आपको लगातार एक महीने तक करना होगा ये बालों के साथ साथ पूरे सरीर के लिए बहुत जादा फायदेमत है क्योंकि इसमें विटामिन सी और एंटी अक्सिडन्ट भरपूर मातरा में होता है इसके अलावा आप आवले का पॉर्डर बना कर इसमें निमो का रस अच्छी तरह से मिक्स करके पेस्ट बना लें और इस पेस्ट को सर में लगा कर सूखने तक इंतजार करें अच्छी तरह से जब ये सूख जाए बाद में इसे हलके गरम पानी से धोलें तो आपको बहुत जादा फायदा होगा इस तरह से जो हमने आपको तीन नुस्खे बताए हैं तीनो एक साथ लगातार एक महीने तक आप करते रहें तो इससे बालों का जड़ना तूटना गिरना मातर दस दिन में ही बंद हो जाएगा और एक महीना होते होते आपके बाल फिर से पहले जैसे हो जाएंगे बहुत ही अच्छे खुबसूरत मुलाइम मजबूत और चमकदार आपके बालों की तमाम समस्याएं इन तीनों नुस्खों से पूरी तरह से दूर हो जाएंगी और इनका कोई भी साइड अफेक्ट आपको नहीं होगा दोस्तो आज के लिए सिर्फ इतना ही आप देख रहे थे घरे लुग चार और सुगी जीवन हमारी इस वीडियो को लाइक करें शेर करें और यदि आपने हमारी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लिजे ताकि आपको हमारी नई वीडियो के नौटिमफिकेशन मिलते रहें